हेलो दोश्तों, आज हम क्लाश टिन का महित करेंगे जो टर्म टू सेंपल पेपर का कोश्चन नमर फाइब है कोश्चन है, मिसेस गर्ग रिकॉर्डर दी मार्क्स अप्टेंड बाई हर स्टूडेंट इन दा फॉलोईंग टेबल एक टेबल दिया गया है, उसमें अपने बच्चे का स्टूडेंट को पराती होगी, कोई मेसेस गर्गी, उसका जो मार्क्स अप्टेंड यहां पर लिखा गया है C, calculate the model marks of the student of the class as 45 और इसका जो model marks यानी की mode निकाला गया वो 45 आएंग वाल प्रिंटिंग दी डाटा, एक ब्लेंग लेफ्ट जब यह लिख रही थी तो एक ब्लेंग छुट गया Find the missing frequency in the table given below और यह ही हमको find करना है ठीक, यह mode दिया हुआ, model marks वही होता है mode, तो इस data में से हमको यह जो चुट गया है उसको करना है तो देखिए, इसमें यह जो था mean निकालने का था, यह table जो होता है, mean निकालने का table होता है, तो इसमें नहीं भी कज़ेगा तो चलेगा, बस इसका formula है mode निकालने का, L plus F1 minus F0 by 2F1 minus F0 minus F2 bracket into height अब यह किसको किसको बोलते हैं, वो बता देते हैं, देखिए, यहां देखिए, पहले तो देख लेना है, जो खाली blank जो हमसे पूछ रहा है, उसी में देखना है, इदर उदर छोड़ देना है यह सब, L मतलब होता है, मेरा यह जो L है, L मतलब होता है, यहां देख सकते हैं, lower limit of model class model class इसको बोलते हैं, इस class को जो हमसे पूछ रहा है, जो हमसे class में, उस class को model model class बोलते हैं, तो इसमें lower limit इसको बोलते हैं, यह lower limit यह upper limit थिक, तो model class का जो lower limit है, यह 40 है, यानि की मेरा L ब्रावर 40 हो गया, और यहां आप देख सकते हैं, F1 और F0, तो F1 और F0 इसमें किसको बोलते हैं? इसको जो यहां पहन है, model, F1 देखिए किसको बोलते हैं, frequency of the model class, model class का frequency, यह है model class, इसका frequency यहां जो होगा यह जैसे है, frequency of the model class है, इस model class का frequency से हैं, तो इसमें भी तो होगा, तो नहीं दिया होगा है, तो F1 लिग देगा है, तो मेरा आ जाएगा, F1 बरावर नहीं पता है, ठ अब F0, F0 उसको बोलते हैं यह frequency of the model class, उसके पहले जो होता है उसको बोलते हैं F0, F1 और यह F0 बरावर दिया हुआ है मेरा 10, और इस formula में है F2 एक, F2 बोलते हैं इसको उसके आगे वाला को, 6, F1 इसको उसके पहले वाला को, F0 frequency है यह F1, F0 और F2 इसको और यहां पे एक दिया हुआ हाइट, तो हाइट उसको बोलते हैं देखिए, size of the class interval, size of the class interval मतलो यह जो model mark से इस दोनों के बीच डिफरेंस कितना है, 40 side, इसमें 20 का डिफरेंस है, हाइट होगी है मेरा 20, सारह में 21 का डिफरेंस है, 20, यहां भी 20, यहां भी 20, तो यह इतना आगी, अब यही सब यहां put कर देना है, और इसके बरावर दिया हुआ है, मेरा mode का formula है, model marks मेरा 45 यहां पहले question में दिया हुआ था, तेक, वो इसके बरावर कर देना, अब यहां put करेंगे, L बरावर में 40 निकाल च और फिर 2 F1 हमको निकालना है, माइनेस F0 है मेरा 10, और F2 है मेरा 6, ठीक, और हाइट है मेरा 20 का डिफरेंस है वो दोनों में, तो 20, इसको 45, तो आप इसको 40 प्लस F1 माइनेस 10 बाइ 2 F1 माइनेस 16 इन्टो 20 इसको 45, अब इदर थोड़ा जगा नहीं है तो इदर लिखते हैं 40 प्लस ब्राकेट F1 माइनेस 10 ब्राकेट F1 माइनेस 10 बाइ, इसमें से देखें, दो कोमन ले लेंगे, दो तो बच जाएगा, अगर दो कोमन ले लिएं तो यह हो जाएगा मेरा F1 माइनेस 8 यह बड़ा बड़ा दे देंगे इंटू 20 है, इंटू 20 इसकल टू 45, इसकल टू 45, अब देखें यह इंटू में यह 2 से यह 10 बार में केंसिल हो जाएगा अब बचेगा, 40 प्लस F1 माइनेस 10, F1 माइनेस 8 इंटू 10 इसकल टू 45 ठेक, अब 40 प्लस 10 को इससे मल्टिप्लाइ करेंगे तो 10 F1 माइनेस 100 बाइ F1 माइनेस 8 इसकल टू 45, इस 40 को अब उस पार लेके जाएगे तो 10 F1 माइनेस 100 बाइ F1 माइनेस 8 इसकल टू 45 माइनेस 40 यह आ जाएगा मेरा अब यह तो यह तो माइनेस करने पर 5 आगा अब इसको इससे मल्टिप्लाइ करतेंगे 5 F1 माइनेस 40 10 F1 इस 5 F1 को इधर लेके आएगे मैनेस में आएगा और मैनेस 40 मैनेस 40 अब इसको उधर लेके प्लस 100 यानि 5 F1 इसकल टू 60 यानि कि 5 से 12 बार में किंसल आउट हो जाएगा यह यानि कि F1 ब्राबर 50 तो 12 यह मेरा एंसर आजाएगा यहां पूछ रहा था F1 तो यहां हो जाएगा मेरा 12 अंसर ठीक इसी तरह बनाना था अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करने धन्यवाद